So very good morning to everyone. आइए पुराने दिनों को याद करते हैं और चर्चा करते हैं। जो मेरा काल था Colvin taluqdars college में, class नाइन से लेकर के टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ तक, नाइन से ट्वेल्थ तक, उसको याद करते हैं और उसमें आनंद लेते हैं। जो पुराने बंधु इसे सुने वो भी कुछ अगर याद हो तो बताएं, और अगर मैं कुछ भूल गया हूँ, किसी दोस्त का नाम लेना या मुझे याद नहीं हो इतना टीचर्स के नाम, तो आप भी कुछ कमेंट कर सकते हैं। याद दिलाइएगा, यादों में ही आनंद है। <clears throat> बहरहाल मेरे पापा का ट्रांसफ़र Lucknow हुआ था कानपुर से, तब हम यहाँ पहुँचे थे। तो सेवेंथ में जब हम आए तो थोड़ा सेशन लेट, मतलब हम लेट आए थे तो एडमिशन मुश्किल था कहीं। वैसे एक दो जगह टेस्ट दिए थे, पर मेरी गणित बहुत कमज़ोर थी। तो गणित कमज़ोर होने से मेरा कहीं एडमिशन होता नहीं था। तो मैंने इस एक महानगर में स्कूल है Lucknow में, ब्लू बेल्स करके, तो बहरहाल वहीं मैंने एडमिशन हुआ और दो साल मैं वहीं पढ़ा। उसके बाद नाइन्थ से तब, तब मेरा एडमिशन नाइन्थ में, उसके बाद हमने Colvin में मैंने ले लिया। Colvin में ले लिया कि अब मैं रिलेक्टेंट था, मैं जाना नहीं चाहता था Colvin taluqdars college, क्योंकि कॉलेज के बारे में सुना था यहाँ बहुत गुंडे होते हैं, यहाँ ये है, लड़ाइयाँ बहुत होती हैं, ऐसी इमेज थी उसकी मेरे माइंड में। ठीक है, लोगों ने जैसे बताया था बहुत ही ख़तरनाक स्कूल है, ऐसा कुछ था नहीं वैसे, लेकिन <clears throat> ये मेरे दिमाग में एक परसेप्शन जो गलत बैठा हुआ था। खैर वो एडमिशन टेस्ट वेस्ट हुआ। उस समय वहाँ पे प्रिंसिपल टंडन जी थे, मिस्टर टंडन, अब मुझे पूरा नाम याद नहीं है। और टंडन जी बे <clears throat> अच्छे प्रिंसिपल, सख्त प्रिंसिपल माने जाते थे। एक्चुअली में Colvin में कुछ मैनेजमेंट वर्सेस ओनरशिप की कुछ लड़ाई वड़ाई थी, कुछ मैनेजमेंट और प्रिंसिपल्स और मतलब कुछ था वहाँ पे, कुछ वहाँ पे हमेशा से कुछ झगड़ा रहा है ज़मीन को लेके, ओनरशिप को लेके। Colvin में कुछ ऐसा ही है। आप जैसे कि जानते हैं <clears throat> Colvin में भी, Colvin एक मतलब रजवाड़ों का स्कूल था, मतलब taluqdars college, आप नाम सुन ही रहे हैं। तो taluqdars मतलब जो रूल करते थे क्लास को, देवर taluqdars, तो उनके बच्चे वो पढ़ते थे। तो वो स्कूल कुछ वैसे ही बना है। तो जब पहले बना था, बहुत पुराना स्कूल है ये, तो वहाँ वो लोग घोड़े से आया करते थे। तो अस्तबल अस्तबल भी बने हुए हैं, ये भी बना है, तमाम चीज़ें हैं उसमें। <clears throat> ठीक है, बहुत बड़ा कैंपस है अगर आप देखेंगे। एक आईएससी विंग था, इधर यूपी बोर्ड, यूपी बोर्ड विंग है। अब तो अभी भी वैसे का वैसे ही है वो, बहुत बड़े बड़े ग्राउंड्स हैं, इधर सेंटर में लाइब्रेरी है, इधर प्रेयर होता है, क्लासेस इधर है, पीछे हैं, उधर मैंगो फील्ड ग्राउंड है, फील्ड्स बहुत है बड़े बड़े। एक, एक किनारा Colvin का गोमती को टच करता है। स्कूल बहुत बड़ा है ना, एक तरफ से, दूसरी तरफ वो पुलिस लाइन वाली रोड पे उधर ख़त्म होता है, इधर सामने यूनिवर्सिटी पड़ जाती है, इसलिए भी थोड़ा इंटरफेरेंस ज़्यादा है।
इस तरफ़ न्यू हैदराबाद पड़ता है। तो इस तरीके से Colvin जो है ना, बहुत बड़ा स्कूल था। है अभी भी <clears throat> काफ़ी मतलब बहुत बढ़िया कैंपस है और वैसा है। अब जब मैंने जब ज्वाइन किया 1993 की बात है, समझिए आप, उस समय पढ़ाई लिखाई और यूपी बोर्ड का स्कूल था, वैसे नहीं जैसे आजकल है। थोड़ा बहुत पढ़ाई स्कूल में होती थी, स्कूल में पढ़ाई होती थी, ये नहीं कहूँगा स्कूल में पढ़ाई नहीं होती थी। तो <clears throat> टीचर अपने हिसाब से पढ़ाते थे, टीचर अपनी कोचिंग भी पढ़ाते थे तब भी, क्योंकि टीचर्स की सैलरी कम होती थी और टीचर पढ़ाते थे। ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ाते थे, पीछे पढ़ाते थे पर कोचिंग में भी ज़्यादा पढ़ाते थे, स्कूल में कुछ कम पढ़ाते थे, मुझे ऐसा कहने में कोई वो नहीं है। हाई स्कूल में मुझे याद है हमारे टीचर्स थे, सिन्हा सर थे, हिंदी पढ़ाते थे, उनका बेटा शाश्वत भी मेरा अच्छा दोस्त, बहुत अच्छा दोस्त है और अभी भी वो मेरे टच में रहता है व्हाट्सएप से। और इंग्लिश जोशी जोशी सर पढ़ाते थे और पढ़ाई लिखाई होती रहती थी और <clears throat> कुल मिला जुला करके ऐसे मतलब एक टाइम मतलब अच्छा भी था। आप कह सकते हैं वहाँ पे क्या था, <clears throat> वहाँ पे Colvin में दो तरीके की लड़ाई हुआ करती थी। एक तो हॉस्टलर्स और डे स्कॉलर्स में लड़ाई होगी, ठीक है। जब मैं शुरू शुरू में गया तो मैं धीरे धीरे समझता था, मैं मतलब कैसे मैं अपने घर से साइकिल से आता था और साइकिल से आता था, ठीक है। बहरहाल तो मैं धीरे धीरे इसको मैं समझने लगा कि मतलब कि यहाँ क्या सीन है। यहाँ का सीन ये था, अब हम लोग तब नाइन्थ वाइन्थ में हम लोग इतने दिमागदार नहीं हुआ करते थे, हम लोग बेवकूफ़ी टाइप के थे। पता है, हम उस समय पीढ़ी बेवकूफ़ होती थी, हम लोग आजकल के जैसे प्रोफेशनल और तेज़ दिमाग के लोग नहीं थे, मतलब हमारा दिमाग ज़्यादा नहीं था। तो हम लोग देखा करते थे कि हॉस्टलर्स और डे स्कॉलर्स में लड़ाई हो रही है, ठीक है। <clears throat> ये कॉमन था, वहाँ दो हॉस्टल्स थे। एक और एक बात है, सबसे पहली चीज़ तो ये कि ये पूरा बॉयज़ स्कूल था, तो लड़कियों के दर्शन तो हमें होते नहीं थे, ठीक है। तो लड़के लड़कियाँ देखने के लिए यूनिवर्सिटी जाया करते थे सामने। भाई ये तो एक नॉर्मल सी बात है। <laughs> खैर मैं तो कभी नहीं गया, लेकिन वहाँ की लड़कियों को लड़के जा कर के लड़कियों को छेड़ते थे, फिर वहाँ के लड़के आके हमारे लड़कों को मारते थे। तो इस तरीके से एक लड़ाई यूनिवर्सिटी से होती रहती थी, यूनिवर्सिटी के लड़के और Colvin के लड़कों की। दूसरी ये अवध और अंजुम दो वो थे हॉस्टल्स, तो उनकी उनकी भी लड़ाई होती थी यूनिवर्सिटी से, फिर डे स्कॉलर्स और बोर्डर्स की लड़ाई होती थी। तो वहाँ ऐसा था, वहाँ लड़ाइयाँ बहुत होती रहती थी। अक्सर मैं देखता था वहाँ पे क्या था, वहाँ कैंटीन थी एक एक पेड़ था बड़ा सा, वहाँ कैंटीन अभी भी होगी शायद मेरे ख्याल से, बड़ी बढ़िया कैंटीन थी। और हम लोग वहीं पूड़ी वूड़ी का मैं भी अक्सर खा लिया करता था। और वो भेल पूड़ी कभी कुछ, कभी कभी भेल पूड़ी वाले बाहर I S C wing के बाहर उधर लगाया करते थे, तो उधर जाते थे तो भेल पूड़ी खा लेते थे। इधर अंदर पूड़ी वूड़ी मिल जाती थी, थोड़ा बहुत <clears throat> रहता था।
खा लिया अपना जो कुछ है, जो कुछ बनाता था वो समोसे, पूड़ी, जो जो भी कुछ बनाया, खाया पिया, ऐसे जैसे सबका नॉर्मल रूटीन चलता है। <clears throat> तो मुझे याद है वहाँ पर क्या था, दो तीन गैंग थे, जब हम बैठते थे तो उस समय कावासाकी बजाज आती थी। <clears throat> तो एक लड़का था काला काला सा नागराज, और दो तीन बड़े सुंदर सुंदर एक लड़का था बुंदा उंदा लगाया, बड़ा लंबा सा, खूबसूरत भी दिखता था। दस पंद्रह ठो डॉन वॉन टाइप के थे वो, अपना दस पंद्रह मोटरसाइकिल लेके आते थे, गाँव गाँव पहुँच पहुँच जाने क्या स्कूल में होता रहता था, कुछ समझ में आता नहीं था, देखते थे हम लोग। <clears throat> फिर वो एक दिन देखी मैंने लड़ाई वड़ाई कि वो जो बुलेट की चेन होती है उससे डे स्कॉलर और इनमें हॉस्टलर्स में लड़ाई हो रही है, छोड़ेंगे नहीं, लेके हॉकी वॉकी पहुँचे पड़े हैं, तो तमाम लड़ाई होती थी। <laughs> तो नहीं, शुरुआत में तो मैं देख के मैं कहा सब लड़ते ही रहते हैं। खैर मेरे को लड़ाई वड़ाई झगड़े वगड़े से कोई मतलब नहीं था। हमने देखा हम लोगों ने कोई मतलब ही नहीं, हम लोग उस टाइप के था भी नहीं और मेरे साथी भी उस टाइप के नहीं थे। बहरहाल एक बार क्या हुआ, बहुत ज़्यादा लड़ाई हो गई। एक बार आईएससी विंग और यूपी बोर्ड में बड़ी ज़बरदस्त लड़ाई हो गई दो तीन दिन तक, ठीक है। तो पुलिस आ गई, तो पुलिस ने पूरा स्कूल बंद, मतलब बाहर घेर लिया, गोमती की तरफ उधर नहीं जाना। तो बच्चों ने पुलिस पर ईंटें चल पत्थर फेंके, ठीक है। तो मैंने भी पत्थर, मैंने भी सोचा चलो आज एक पत्थर मार के देखते हैं क्या है। पुलिस की, पुलिस तो खैर बहुत दूर थी, मैं बहुत दूर था, <clears throat> फिर भी मैंने एक पत्थर मारा ऐसे, बहुत सारे आगे बहुत सारी भीड़ थी। मैंने कहा चलो ठीक है कोई बात नहीं, मैंने कोई बहुत बड़ा काम नहीं किया था वैसे। तो क्या वो पुलिस वालों को पता नहीं किसी का पत्थर शायद लगा या क्या हुआ, <clears throat> वो सब दौड़ते हुए आए, हम लोग खदेड़ा। और मुझे याद है मैं पहली बार दौड़ा, मुझे ऐसा अनुभव नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है। मैं उस गोमती वाले छोर के, मैं तो स्कूल के काफ़ी अंदर था जबकि, ठीक है, वहाँ से मैंने दौड़ लगाई तो मैं पीछे उधर पुलिस वाली लाइन की तरफ से दीवार फांद दी, वहाँ भी बंद था, वहाँ से कूद के उधर को भागा। और जैसे ही मैं कूदा उधर से भी पुलिस आ गई। मैं कहूँ मैं तो मरा आज, या मुझे पकड़ के ले जाएंगे, अब मैं गया ही सोचेंगे मैंने ही सब किया है पत्थर, <laughs> क्योंकि मैं डर गया, क्योंकि मैंने पहली बार पत्थर मारा था ऐसे, वो भी छोटा सा पत्थर। खैर उसके बाद तो मैंने कहा ये बवाल निपटा किसी तरीके से, खैर मैं बचा। मैंने कहा बाप रे बाप, अब मैं कुछ नहीं करूँगा, ये बवाली काम, ये तो एक बवाल है। खैर ये कोई मतलब ऐसे जनरल चीज़ थी, कोई वैसी कोई चीज़ नहीं थी कि हम <clears throat> दंगा कर रहे हो या ऐसा कभी था नहीं, लेकिन ये था कि हाँ हो रहा था तो चलो हो, वही होता है जैसे भीड़ में आप थोड़ा बहुत कर देते हैं। खैर उसके बाद <clears throat> मुझे याद है टेंथ की, टेंथ में हमारी लैब थी फिज़िक्स वाली, इधर साइड में ऐसे चैनल है, उसके बगल में लैब थी। जैसे कि हम सब जानते हैं कि <clears throat> लैब में अब बैठाते थे हम लोग को, और वो वर्नियर कैलिपर्स और स्क्रू गेज वाले प्रैक्टिकल होते हैं, हाई स्कूल की बात है।
तो एक दिन क्या हुआ, मुझे याद है कि ये पिक्चर रिलीज़ हुई रंगीला। <clears throat> ठीक है, रंगीला में हीरोइन थी उर्मिला मारतोंडकर। अब एक दो बच्चे देख के आए, कहन यार रंगीला बहुत ज़बरदस्त पिक्चर है, चलो सब लोग रंगीला। उस समय मेफेयर Lucknow में हजरतगंज में सिनेमा हॉल है, वो मेफेयर चला करता था उस समय, अब तो बंद हो गया है। <clears throat> तो हम लोगों ने कहा चलो मैं भी चलता हूँ, मैं तो ऐसे पिक्चर से डरता था लेकिन मैं भी पहुँच गया। तो हम सब लोग करीब बहुत लोग थे उस दिन, कम से कम मेरे ख्याल से पचास साठ बच्चे हमारी क्लास के ही, बीस तीस चालीस बच्चे थे, तीस वही पहुँच गए सब, और वैसे कुल मिला के पचास साठ बच्चे हो गए। सब मैं फिर पिक्चर ही देखने चले गए। स्कूल स्कूल भाग छोड़ दिया सब, बंक, मास बंकिंग, कहन सब भाग जाओ। तो अगले दिन फिर हम लोगों को बुलाया गया, क्या सबको बुला के लाओ। <clears throat> तो फिजिक्स लैब में हम सबको खड़ा कर दिया गया। कहा आप सब गए थे पिक्चर देखने, किसी ने बता दिया, वहाँ शिकायत कर दी, आप सब पिक्चर देखने गए थे स्कूल छोड़ के भाग करके, ये है वो है, तमाम बवाल हुआ। दो शायद मेरे ख्याल से तीन दिन के लिए सस्पेंड कर दिया गया हम सबको, बहुत सारे थे हम, लेकिन खैर हम लोग उर्मिला को देखा है, उर्मिला काफ़ी अच्छी लग रही थी। <laughs> तो इस प्रकार से दिन बीता। खैर <clears throat> मुझे याद है, और पढ़ाई लिखाई अपने रूटीन कोर्स में चलती रहती थी। मुझे याद है एक बार बाबा सहगल हमारे स्कूल में आ गया। Colvin से बहुत सारे फेमस लोग हुए हैं, ऐसी बात नहीं है, पढ़ने पढ़ाई का स्तर इसमें अच्छा था। एक बार बाबा सहगल आ गया, बाबा सहगल Colvin से पढ़ा हुआ था। बड़ी भीड़, असेंबली होती है वहाँ पे, उधर अगर गोल ऐसा बना हुआ है यूपी बोर्डिंग में, और ऊपर से <clears throat> प्रिंसिपल खड़े होते हैं, उधर प्रेयर कराने वाले ऐसे बनाया, हाउसेस खड़े होते हैं, नालंदा अजंता लाइन से ऐसे करके चार हाउसेस है। उसी में अजंता हाउस को ही बिलोंग करता था। <clears throat> बहरहाल तो एक दिन बाबा सहगल के साथ वो कोई जी, इस समय उस समय जो ये जी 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 चैनल वाले भी आए थे, तो उनके साथ एक लड़की आई हुई थी। तो वो लड़की ने छोटे कपड़े पहन रखे थे, इतनी स्कर्ट और ये तमाम। अब उसको लोगों ने इतना परेशान कर दिया, मैं आपको क्या बताऊँ, इतनी भीड़ उस लड़की के पीछे पड़ गए सब। वो लड़की भी परेशान हो गई और इतनी भीड़, इतनी भीड़, मैं आपको क्या बताऊँ। बाबा सहगल छोड़ वो लड़की, सब लड़की के पीछे पड़ गए लड़के, <laughs> क्योंकि लड़कियाँ दिखती नहीं थी स्कूल में, लड़कों का स्कूल था, तो ऐसा भी हो जाता है। बहरहाल किसी तरह वो लड़की बड़की छूट के भाग गई, दोबारा फिर कभी कोई आया नहीं इस तरीके का। <coughs> तो कुल मिला जुला करके नाइन्थ टेंथ में ऐसे ही चलते रहा, और होते होते नाइन टेंथ पार हो गया। मैंने तो उस समय यूपी बोर्ड में, वैसे हम यूपी बोर्ड से Colvin था, नाइन मेरे परसेंटेज सिक्सटी नाइन पॉइंट थ्री थे। अब ये कोई बहुत, तुम लोग कहोगे इतने कम, <clears throat> ये उस ज़माने के हिसाब से और <laughs> उस स्कूल में यूपी बोर्ड में बहुत नंबर थे, तो अब मैं मानता हूँ ठीक थे। <clears throat> ठीक है, अब जैसे आते हैं नाइन्टी एट और नाइन्टी फाइव परसेंट, तब नहीं आते थे ऐसे नंबर। खैर चलिए, जो भी कुछ है, पहले खैर वो सब एक अलग बात है, उससे कोई, कोई नंबरों से कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ता है। खैर <clears throat> आप यहाँ से होते हुए फिर बात इलेवेंथ, अब इलेवेंथ ट्वेल्थ में पहुँचे। अब साहब इलेवेंथ ट्वेल्थ में ऐसा था कि <clears throat> मैं तो साइंस साइड से था तो अपना केमिस्ट्री लैब है, इधर फिज़िक्स पढ़ाने वाले साइंस टीचर्स थे अपना आराम से। डॉक्टर एम शमीउल्ला इनऑर्गेनिक पढ़ाया करते थे। <clears throat> गोयल सर हमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ाते थे। मिस्टर गोयल थे, एम शमीउल्ला सर थे, दयाल सर हमें फिज़िक्स पढ़ाते थे, फिज़िक्स का पर्टिकुलर पार्ट। और रमेश गुप्ता सर फिज़िक्स का कुछ पार्ट वो <clears throat> दयाल सर मैकेनिक्स शायद पढ़ाते थे, नहीं मैकेनिक्स वो पढ़ाते थे। तो इस प्रकार से कुछ तीन तीन टीचर सब चीज़ के थे, पार्ट्स बटे हुए थे, कौन मैकेनिक्स पढ़ाएगा, कौन ऑप्टिक्स पढ़ाएगा, कौन <clears throat> क्या पढ़ाएगा, सब टीचर्स थे। और पढ़ाई होती भी थी। <clears throat> बहुत ज़्यादा नहीं तो बहुत कम भी नहीं, ठीक ठाक होती रहती थी। अपना हिंदी में भी तमाम टीचर थे। अब अब मैं आपको बताऊँ, जब मैं एलेवेंथ में पहुँचा ना तो हमारे जो क्लास टीचर थे वो थे मिस्टर गंगवार, क्योंकि मैंने बायोलॉजी ली थी। <clears throat> मिस्टर गंगवार क्या था, उनकी कोचिंग चलती थी। और लड़कों ने पहले डरा दिया था, इसकी कोचिंग ज्वाइन नहीं करोगे तो फेल कर देगा और ये कर देगा, वो कर देगा। आपको शायद मालूम होगा एक सुरभि इंटरनेशनल स्कूल है यहाँ पर ये जो ताड़ी खाने के पास Lucknow में, अलीगंज में, वो उन्हीं का है, ठीक है। शायद इन्होंने कोचिंग से अच्छे पैसे कमाए और एक स्कूल खोल लिया। <laughs> खैर, मैं ऐसा था कि मैंने मैंने और तीन चार लड़कों ने, हमने कहा कि हम तो कोचिंग ज्वाइन नहीं करेंगे, बात ख़त्म हो गई। हम चार ही लोग थे। और हुआ ये भी कि हमने, मैंने ज्वाइन ही नहीं किया। और चांस की बात देखो कि अब हमको लगा डर कि क्या होगा, लेकिन मैं पढ़ने बायोलॉजी में मैं हमेशा ही सही था, तो मैंने अपना पेपर बढ़िया किया और मेरे अच्छे नंबर आए। और चांस की बात है कि एलेवेंथ के जो पहले टेस्ट हुए उसमें मैं क्लास में फ़र्स्ट आया, ठीक है, <clears throat> बिना कोचिंग के। तो मैं इस तुम्हें बताता हूँ कि कोई ज़रूरी नहीं है कि तुम कोई चीज़ अगर डरो मत किसी चीज़ से, कोई सब सबको ज्वाइन करो, नंबर ज़्यादा दोगे दोगे, लेकिन कुछ तो दोगे, लिखा है तो दोगे दोगे। उस ज़माने में शायद इतनी बेईमानी भी नहीं हुआ करती थी और अब सीधी थी, तो मैंने तो नहीं ज्वाइन किया और मैं, मुझे उनसे कोई शिकायत भी नहीं है। उन्होंने मेरे साथ कभी ऐसा भी नहीं किया कि कोई वो किया हो, पार्ट कोई पार्शियलिटी की हो, कुछ नहीं, कभी कुछ ऐसा भी नहीं किया, मैं ये मानता हूँ। तो गंगवार सर थे, <clears throat> तो उनका तरीका ये था गंगवार सर का कि वो पहले ढेर सारे डायग्राम बनाने को देते थे। बायोलॉजी की प्रैक्टिकल फाइल होती है ना, उसमें ढेर सारे डायग्राम आप बना के लाओ और डायग्राम बना के लाओ, उसके बाद वो पास में बुलाते थे कि अगर दिखाओ, और साथ में चेक करते आते थे, वो बोलते आते थे मेरी एक कोचिंग है उसमें आ जाना। <laughs> अरे यार क्या बताएं आपको, गजब था। अच्छा मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, और एक हमारे जब हम नाइन्थ टेंथ में थे तो हमारे एक बायोलॉजी टीचर थे, उनका नाम था जी वी सिंह, बड़े बढ़िया सर थे, छोटी छोटी मूछें, चश्मा लगाते, जी वी सिंह, और बहुत टाइट टीचर थे वास्तव में। वो मारते थे, उनसे सबसे डरते भी थे हम सब, भयंकर थे वो, मारते वारते थे काफ़ी।
तो जी बी सिंह जी थे तो जब वो मेंढक कटवाएँ या कुछ कटवाएँ तो सब एकदम अलर्ट, दसवें में तब मेंढक कटाते थे हम लोग। ये वाली नर्व निकाल एओर्टा निकालो, ये बीच की नर्व निकालो, कांटा वाटा। <clears throat> लेकिन वो टीचर बहुत बढ़िया थे। ऐसे ही जब इलेवेंथ में आए तो हमें केचवा वेचवा दे दिया गया, इसका वो निकालो, नर्व नर्व रिंग निकालो, वो साली कभी निकली नहीं। मैं जो केचुए काटते काटते हम थक गए, पर वो नर्व रिंग साली कभी मेरी तो आज तक कभी नहीं निकली। बच्चे निकालते, पता नहीं समझ में नहीं आता था क्या है वो सफ़ेद सफ़ेद, कहीं निकाल लो इसको। <laughs> तो इस तरीके से ना तो मुझे कभी वर्नियर कैलिपर से नापना आया, ना मेरा कभी एक नर्व रिंग निकला, ना मेरी कभी आर्टरी निकली। काम बस ऐसे ही हाँ हाँ दिख रहा है दिख रहा है। और छोड़ो, जब एग्ज़ाम होते थे तो सबका केमिस्ट्री का जब वो सॉल्ट देते थे, मुझे याद है, तो भैया वो लैब असिस्टेंट के पास पहुँचो, भैया ये कुछ बताओगे इसका, क्या है ये कौन सा साल्ट है, खुशबू सूंघो कुछ समझ में नहीं आ रहा, भैया कुछ बताओ। <clears throat> ठीक है ये है ये। देखिए प्रॉब्लम अगर स्पेसिफिकली तरीके से बताई जाए, इसलिए नहीं आता था क्योंकि कोई चीज़ बताई नहीं जाती थी ठीक से। अगर आपको कोई चीज़ पढ़ाई नहीं जाएगी तो आपको कहाँ से आएगा, हैं? ये नहीं कि हम बेवकूफ़ थे, बेवकूफ़ पढ़ाई होती ही नहीं थी इन प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल में कुछ बताना बताना थोड़ा पढ़ाई होती थी, प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल कोई चीज़ सही से कराई नहीं जाती थी, कुछ बताया नहीं जाएगा, वो खाली कोई चीज़ दे दी जाएगी या दूर से एक बार दिखा दिया ऐसे ऐसे, तो कहाँ आप इतना कर पाओगे। इट रिक्वायर्स, उसमें फोकस होना चाहिए ना। लेकिन मैं ये तब भी मानता हूँ, ये भी ठीक था, जो भी था तब भी बहुत अच्छा था। <clears throat> जहाँ तक मज़ेदार घटनाओं की बात है, अब पढ़ाई लिखाई ऐसे चलती रहती थी। एक बार क्या हुआ कि हमारी क्लास में एक रमेश गुप्ता सर थे, इलेवेंथ की बात है, केमिस्ट्री लैब के बगल में, <clears throat> वो सी आर ओ पढ़ा रहे थे, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप फिजिक्स में। अब वो सी आर ओ पढ़ा रहे थे, हमें मालूम नहीं था। क्लास में किसी ने दिवाली का बम रख दिया था, काफ़ी पता नहीं शायद अगरबत्ती लगा के रखा था या कैसे रखा था, मुझे मालूम नहीं है। हम सबको मालूम नहीं था, हम लोग अपना बैठ के पढ़ रहे थे। अचानक ही बहुत ज़ोर से धमाका हुआ, दस मिनट बाद क्लास क्लास दस पाँच मिनट की धुड़ूम, होश उड़ गए सबके। कहीं ये क्या बम फट गया, बम फट गया, अरे बाप रे। वो उससे एक दो शीशे भी चटक गए थे पीछे के, बहुत ज़ोर से था वो, हम सब चौंक गए। अब फिर गुप्ता सर ने सबको एक करे खड़ा किया, खड़े हो, सब खड़े हुए। अब खड़े हो खड़े हो, किसी को मालूम ही नहीं, अब हम लोगों को क्या मालूम है बम किसने रखा है। पूरी क्लास सस्पेंड डेढ़ महीने के लिए। <laughs> डेढ़ महीने सस्पेंड, जाओ मौज करो। कहीं जब तक बम का पता नहीं चलेगा क्लास नहीं चलेगी। बम किसने रखा पता नहीं, उसके बाद उसको मैटर का क्या हुआ मुझे मालूम नहीं, लेकिन वो बम वास्तव में उससे वास्तव में डर गए थे और उसकी धमक, उसकी आवाज़ आज भी कानों में आती है, दाम, मतलब सब चौंक गए थे। <clears throat> खैर ये बम कांड, एक हिंदी के टीचर भी थे हमारे यहाँ, पता नहीं नाम मुझे याद नहीं है, इलेवन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में।
उनको सब बच्चे परेशान किया करते थे, वो ढीले ढाले थे। तो जब वो आए तो बच्चे सीट गिरा दें, उनकी बैठने वाली मेज़ गिरा दें, कुर्सी गिरा दें, उसमें लिख दें उठाने वाला डैश, ये वो, कभी पता नहीं क्या, एक दो लड़के ऐसे थे मतलब मैं क्या बताऊँ आपको, कुछ कभी कुछ ला के रख दें वहाँ कूड़ा, कभी कुछ, कभी <clears throat> बहुत उनको परेशान किया करते थे। खैर ये सब चीज़ें भी होती ही रहती हैं स्कूलों में। <clears throat> मुझे कुछ घटनाएँ अभी भी याद हैं। एक हमारे सर थे सोशल साइंस के, अभी किस क्लास की बात है मुझे याद नहीं, Panoli sir. Panoli sir C M S Mahanagar के बगल में उनका घर था, पता नहीं अब शायद उन्होंने बेच दिया है क्या किया है। तो पनौली सर जो थे बहुत ख़तरनाक थे, उनको देख के डर लगता था। उस वो पढ़ाते बहुत कम थे। पता नहीं एक दिन उनको पढ़ाने की शौक़ लगी है, वो कभी कभी क्लास में आया करते थे, दो तीन दिन में, मतलब हफ्ते में दो बार या एक बार। <clears throat> तो हम लोग सोचते थे ये क्या आएंगे, हम सब जाके कैंटीन में, उनके पीरियड में जाके कैंटीन के बाहर बैठ जाते थे और वही कैंटीन में बैठे रहते थे। तो पनौली सर, एक दिन पनौली सर को गुस्सा आ गया, बुलाया, मैं सबको बुला लो पीछे मैंगो फील्ड ग्राउंड में। सब पहुंच गए, सब डर गए क्या हो गया, सर ने क्यों बुलाया। तो Colvin में एक ऐसे गुंबद है, एक बड़ा सा, प्रिंसिपल का जो ऑफिस है ना उसके ठीक ऊपर ऐसे आप देखोगे बड़ा सा गुंबद है Colvin में, पुराने ज़माने का स्कूल है। तो वो मैदान में ले गए और उल्टा करके कह, उल्टा करके गुंबद को देखो, तो झुकाते थे और कहते थे अब गुंबद को तरफ देखो, दिख रहा है कि नहीं, और मारा फिर एक डंडा लिया, मारा भा। <laughs> तो इस प्रकार से ज़बरदस्त तरीके से पिटाई करी उसने और बहुत मज़ा आया। <clears throat> सबको मारा एक तरफ से केन लेकर के। एक दिन की और बात है, एक दिन हम लोग क्या करते थे, वैसे स्कूल में स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी थी कॉलेज में, ठीक है। एक टीचर हमारे जो स्पोर्ट्स टीचर थे वो डी के एस चौहान थे, तो हम लोग चौहान सर चौहान सर कहते थे। जब सामान लेते थे फुटबॉल इशू करा लेना, मैंगो फील्ड ग्राउंड था, हम लोग फुटबॉल बहुत खेलते थे और मुझे भी बहुत मज़ा आता था, मैं फुटबॉल बहुत खेला हूँ। हमारे उधर की टीम बहुत अच्छी थी, मुझे अभी भी याद है सुरेश राठी एक लड़का था, वो साइंस एसोसिएटेड था और वहाँ पे कई हमारे लड़के नेशनल टीम में जाते थे। अब हम लोग वो फुटबॉल में वो लोग ज़्यादा जाते थे जो हॉस्टलर्स थे फुटबॉल खेलने में या टीम में सेलेक्शन, क्योंकि वो टाइम दे सकते थे। हम लोग स्कॉलर्स थे, हम लोग उतना टाइम दे नहीं सकते थे, वो लोग शाम को खेलते थे, उनका इंटरेक्शन अधिक था। तो साइंस एसोसिएशन था स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया से, तो बच्चे साई में खेल साई से जाते थे, नेशनल लेवल तक खेल के आए थे बच्चे, कई तीन बहुत बढ़िया बढ़िया फुटबॉलर्स थे। ऐसा नहीं है हमारे यहाँ स्पोर्ट्स में वो स्कूल बहुत बढ़िया था स्पोर्ट्स के, मैं सही बता रहा हूँ, उस समय के हिसाब से वो बहुत एडवांस स्कूल था। अब बाकी चीज़ों में भी ऐसा नहीं था कि वो नहीं था। अब वो अलग बात है कि मैं कभी इतना ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं करता था इन सब चीज़ों में, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ उतनी होती भी नहीं थी वैसे उस ज़माने में, अब जैसा अब हो गया है। कुछ होती थी एक दो, अब जैसे ला मार्टिनियर में क्विज़ है या <clears throat> Loreto में क्विज़ है। आज लोरेटो में तो हम लोग क्या ही जाते थे, वो लड़कियों का स्कूल, ला मार्टिनियर वाले स्कूल में एक दो बार या सेंट फ्रांसिस में एक दो बार कुछ हुए थे प्रोग्राम्स, वहाँ भी Colvin के लड़के कुछ दंगा उंगा कराए थे तो उन सब मिशनरी स्कूल वालों ने भी हम लोग को भगा दिया था। कहन भाग भाग जाओ, इन, इनको बुलाओ ही मत अगली बार से। एक बार शायद कुछ लड़कियों को छेड़ आए थे हमारे स्कूल के लड़के, ऐसा भी कुछ हुआ था किसी कंपटीशन में जाके। तो खैर हमारे स्कूल के लड़कों ने अच्छा ही काम किया हमेशा। <laughs> तो इस प्रकार से काम चलता रहा और चीज़ें होती रही। उसके बाद एक दिन मुझे याद है, एक दिन मैंने भी, मैं मतलब पता नहीं वैसे मैं कभी किसी से पंगा नहीं लेता, एक दिन मैंने एक पंगा ले लिया एक से। नहीं अच्छा मैं आपको एक, उससे पहले मैं एक मज़ेदार घटना बताता हूँ। जब मैं हाई स्कूल में था, <clears throat> बोर्ड का एग्ज़ाम दे रहा था मैं, यूपी बोर्ड का, तो मेरे पीछे एक गुंडा बैठ, मतलब एक पहलवान टाइप का आदमी बैठा हुआ था, बड़ा, लोग कहते थे बहुत बड़ा डॉन है, उसका नाम था गोपाल। <clears throat> क्योंकि जी से मेरा नाम भी था, उसका नाम गोपाल था। वो भयंकर मोटा सा था, अब मैं डरूँ उससे। वो कहता था मुझे बता देना, मैंने कहा ठीक है बता दूँगा। तो <laughs> जो तो जो जो मैं लिखूँ, मैं अपनी कॉपी पीछे को दिखाते रहूँ, वो उतारते रहूँ, क्योंकि अगर वो नहीं दिखाऊँगा तो मुझे मारेगा, क्योंकि वो डॉन था। तो इस, और ये रियल, ये सही बात है, मतलब मैं थोड़ा डरता भी था, मैं सोचता था ये कहीं मुझे मारे ना, इसलिए इससे अच्छा इसे दिखा दो। तो जो पूछता था मैं उसे बता दिया करता। लड़कों ने मुझे पहले बताया था बहुत ख़तरनाक है, इसके पीछे बैठे हो तुम। मैंने कहा ठीक है चलो। अब जो भी कुछ था वो दो तीन चार साल से फेल हो रहा था शायद, वो काफ़ी मतलब एजेड भी, थोड़ा ज़्यादा एज का लगता था। अब जो भी कुछ था बहरहाल वो पास हुआ कि नहीं, पास हो गया था वो भी है। <clears throat> खैर तो <clears throat> तो जब हम, और जब मैं इलेवेंथ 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 में आया ना, तो एक दिन मुझे याद है हम लोग शाम छुट्टी के बाद क्रिकेट खेल रहे थे, ऐसे ही बैट बॉल लेकर के डंडा, एक पीछे स्विमिंग पूल था पुराना, वहीं पे स्विमिंग पूल के सामने हम लोगों ने कहा सामान इशू करेंगे क्या फ़ायदा, ऐसे ही ले लो, ऐसे ही खेला जाए, तो खेल रहे थे। तो डी के एस चौहान सर ने देख लिया, कह रहे हैं तुम लोग हमारे स्कूल का नाम डुबा रहे हो। वो सही कह रहे थे वैसे, तुम लोग ये नहीं कि सामान इशू कर लो, ये बल्ला ये पटरे से खेल लो, ये गेंद दे करके क्यों खेल लो, यहाँ से इशू कराओ। और दो तीन हमारे दोस्त था, एक मनमोहन था, मैं और एक दो तीन लोग और थे, उन्होंने वही बल्ले से हम सबकी तुड़ाई कर दी, <clears throat> ढमाढम ढमाढम। खैर चलो किसी तरीके से वो दर्द वर्द सहे और हम लोग खैर घर भाग आए। <laughs> वहाँ से सब भाग गए। फिर उसके बाद से जब भी हमने हमेशा सामान इशू करके खेला, उसके बाद से हमने कहा इशू कराया करो भैया तभी खेलेंगे, बवाल निपटे। मुझे याद है एक दिन सुबह सुबह की बात थी, <clears throat> हमारी एक क्लास और भी थी वहाँ पे पीछे की तरफ, वो एक टापू जैसी क्लास थी, उसी क्लास में हमको मिला था इलेवेंथ इलेवेंथ पता नहीं कब की बात है ये, हम लोग को शिफ्ट कर दिया। जब वहाँ गए तो एक दिन सुबह सुबह हम तीन लड़के थे, मुझे मालूम नहीं कौन एक बम लेके आया था, फिर <laughs> दिवाली टाइम में बम था वो। तो मैंने कहा, <clears throat> तो वो दोनों कह रहे थे और उस बम को फोड़ते, मैंने कहा मत फोड़ो, क्या फोड़ो, मैंने कहा चल लाओ फोड़, छोड़ो। एक अगरबत्ती लगाई, उस समय कोई था नहीं, स्कूल पूरा क्लास पूरे खाली था, कोई था नहीं, पीछे रख दिया बम और चले आए हम लोग, और दूर आके खड़े हो गए किनारे, पीछे से एक रास्ता था वहीं किनारे पे खड़े हो गए थे।
तो अचानक ही उसमें एक धमाका, थोड़ी देर बाद हम आ रहे थे तो उधर से जोशी सर आ रहे थे, एकदम से धमाका हुआ, धड़ाम। मैंने कहा, वाह, देखो बढ़िया तका कोई था नहीं तो कोई दिक्कत की बात नहीं कि जोशी सर आ गए तो कह रहे ये बम किसने फोड़ा? तुम तीन हो यहाँ पर। मैंने कहा, सर, बम तो फूट गया, पता नहीं सर कौन बम फोड़ के चला गया हम लोग ऐसे। <laughs> मुझे आज भी याद है, वो जो टॉयलेट था इधर साइड में, उसमें तरह तरह के खूबसूरत शब्द लिखे हुए थे। आप टॉयलेट करेंगे तो आप सामने पढ़ेंगे, आपका भविष्य आपके हाथ में है, ये है, वो है, तमाम चीज़ें खूबसूरत। तो कुल मिला जुला करके <clears throat> Colvin का एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया था। और ऐसे ही दिन बीतते रहे और हम चारों, हम लोगों ने सबने पास वास किया और टाइम बिताया। और जीवन का एक आनंद है, मैं तो आपसे सच कहता हूँ, वो बेहतरीन साल होते हैं नाइन्थ से ट्वेल्थ तक। आप जीवन का असली आनंद इधर ही लेते हैं, यहाँ कोई टेंशन नहीं होती है। हमारे ज़माने में कोई टेंशन नहीं थी, अब तो यार इनमें भी टेंशन हो गई है। नाइन टेंथ में भी अब अब बच्चे ट्वेल्थ में भी करियर, अब ट्वेल्थ तो खैर अब बहुत दूर की बात हो गई, अब तो एट्थ से ही करियर के पीछे लगे रहते हैं, क्या करना है क्या करना है। उस टाइम में ऐसा कुछ नहीं था, चिक पिक चिक पिक, लाइफ वाज रिलैक्स्ड। और मैं मानता हूँ जीवन को रिलैक्स ही होना चाहिए, बहुत जल्दी किसी चीज़ की नहीं करनी चाहिए, लेकिन अब ज़माना ही ऐसा है तो आप क्या कर सकते हैं। यहाँ पर एक ये भी बहस हो सकती है कि क्या कोएड एजुकेशन बढ़िया है कि ये सिंगल एजुकेशन खाली एक तरीके के बॉयज़ या गर्ल्स के स्कूल जो सेपरेट होते हैं वो अच्छे हैं। मैं इस बारे में अभी तक कोई निर्णय नहीं निकाल पाया हूँ, निष्कर्ष, क्योंकि मुझे कुछ समझ में ही नहीं आया कि इससे क्या है। <clears throat> क्योंकि मैं एक केवल बॉयज़ के स्कूल में पढ़ा हूँ, क्लास नाइन से लेकर के ग्रेजुएशन भी मैंने क्रिश्चियन से किया, वहाँ भी बॉयज़ ही थे, लड़कों का स्कूल था। तो जब उसके बाद हमने होटल मैनेजमेंट किया ना, तो लड़कियों के साथ मुझे एडजस्ट करने में थोड़ी दिक्कत आ रही थी, ये सही बात है। लेकिन मैं ये भी मानता हूँ कि लड़कियाँ डिस्ट्रैक्शन का भी एक कॉज है, ठीक है। चलिए इस बारे में फिर कभी चर्चा करेंगे।